Hello and welcome to online school India for library science. एक बार फिर से आप सभी का online school India for library science में जोरदार स्वागत है दोस्तों। मैं आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा आप सभी का सबसे पहले मैं धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप लोगों ने पिछले साल राजस्थान ग्रेड थर्ड 2022 की भर्ती में बहुत ज़्यादा प्रेम और स्नेह दिया है, लेकिन आज जो है 35 साल बाद Rajasthan College Librarian में एक बहुत बड़ी भर्ती आई है जिसमें पदों की संख्या है दो सौ सैंतालीस। ये बहुत बड़ा जो पद है आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। एक सवाल हमेशा बहुत सारे विद्यार्थी पूछ रहे हैं कि कौन कौन जो है एप्लीकेशन फॉर्म भर सकता है, क्या अपीयरिंग वाले फॉर्म भर सकते हैं, इसकी क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, कब तक आपकी क्वालिफिकेशन पूरी होगी, संपूर्ण जानकारी हम आपको इस, इस, इस क्लास के अंदर देते हैं दोस्तों। जो भी विद्यार्थी इस क्लास से, इस क्लास को देख रहे हैं, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप इस क्लास को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो आपके सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, क्या रहेगी दोस्तों आपकी क्वालिफिकेशन, ध्यान रखना। तो मैं बता रहा हूं कि जिन्होंने मास्टर डिग्री कर रहे हैं तो ध्यान रखना है, मास्टर डिग्री जो एमएलएस है, अगर कोई जनरल कैटेगरी है तो मास्टर डिग्री जो है आपके 55% होनी चाहिए और 55% होनी चाहिए और इंटरव्यू से पहले कंप्लीट होनी चाहिए, इंटरव्यू से पहले ध्यान रखना, ठीक है ना। इंटरव्यू, इंटरव्यू से पहले पास होना जरूरी है, ध्यान रखना, पास होना जरूरी है, ध्यान रखना। मतलब अगर आपकी एमएलआईएस चल रही है, मतलब अपीयरिंग में है, ध्यान रखना भाई आप फार्म की लास्ट डेट है, अपीयरिंग वाले फार्म भर सकते हैं, ध्यान रखना। तो अगर कोई विद्यार्थी जो जिसकी एमएलआईएस चल रही है या जो एमएलएस करना चाहता हूं, तो मैं एमएलएस करना चाहते हूं तो मैं बता देना चाहता हूं आपके एग्जाम की लास्ट डेट है 5 अक्टूबर। तो 5 अक्टूबर से पहले कहीं भी आप अपना एडमिशन ले लीजिए और उस एडमिशन के आधार पर आप जो है ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। और अगर कोई बंदा ओबीसी का है, ठीक है ना, ओबीसी या अदर कैटेगरी है, ठीक है ना, तो उसके लिए एमएलएस जो है 50% से इंटरव्यू से पहले उत्तीर्ण होना चाहिए, इंटरव्यू से पहले एमएलएस पूरी होनी चाहिए, इंटरव्यू से पहले पास होना जरूरी है, ध्यान रखना, ठीक है ना। तो जिसका एमएलएस चल रहा है वो फॉर्म भर सकता है। तो एक तो क्वालिफिकेशन हो गई एमएलएस, लेकिन उसके साथ एमएलएस के साथ साथ नेट या फिर राजस्थान सेट क्लियर होना चाहिए, ध्यान रखना। या तो नेट क्लियर होना चाहिए या राजस्थान सेट एग्जाम क्लियर होना चाहिए, ध्यान रखना, ठीक है ना, होना चाहिए। और वो भी कब है, इंटरव्यू से पहले, इंटरव्यू से पहले नेट क्लियर, नेट या सेट क्लियर होना जरूरी है। ध्यान रखना, नेट या सेट क्लियर होना जरूरी है। तो जो भी विद्यार्थी जिसकी एमलिप कंप्लीट नहीं है या जिसका नेट क्लियर नहीं है उसको घबराने की जरूरत नहीं है। आपको ध्यान रखना, अगर आपकी एमएलआईएस चल रही है और आप नेट का एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप फार्म भर सकते हो, ठीक है ना, क्योंकि आपका इंटरव्यू से पहले एमएलएस और नेट आपकी पास होनी चाहिए। जब आप इंटरव्यू देने जाओगे तो आपकी एमलिप की मार्कशीट आपको बतानी होगी पास होने पास की हुई, और नेट की मार्कशीट आपको इंटरव्यू में बतानी होगी। उससे पहले आप आराम से कर सकते हो दोस्तों। और जहाँ तक मेरा मानना है कि आपका जो इंटरव्यू है, ध्यान रखना, जहाँ तक मेरा मानना है इंटरव्यू आपके जनवरी 2025 से संभव नहीं है, ये मेरा व्यक्तिगत राय है। जनवरी 2025 से पहले इंटरव्यू नहीं होगा, तो आप ध्यान रखना जनवरी 2025 से पहले आप तीन आपके नेट एग्जाम होंगे। एक तो हो जाएगा आपका दिसंबर 2023 वाला नेट एग्जाम है, उसमें भी आप तैयारी कर सकते हो। एक ध्यान रखना है आपका जून 2024 में नेट एग्जाम होगा, उसकी भी तैयारी कर सकते हो। और एक ध्यान रखना है दिसंबर 2024 में भी नेट एग्जाम होगा, उसकी भी तैयारी कर सकते हो। तो आपके पास तीन ऑप्शन है, ध्यान रखना। अब तीन में आप कभी भी नेट निकाल सकते हो, क्योंकि जो आप नेट की तैयारी करोगे वही साथ साथ आपके college librarian की भी तैयारी हो जाएगी दोस्तों, ठीक है दोस्तों। इसलिए जिनकी एम एल I S appearing कर चल रही है, भाई आपकी लास्ट डेट है पाँच अक्टूबर फार्म की, फार्म की फार्म भरने की आपकी क्या है भाई लास्ट डेट है आपकी पाँच अक्टूबर। तो पाँच अक्टूबर से पहले पहले आप जहाँ कहीं भी आपने एडमिशन ले लिया है उस यूनिवर्सिटी का नाम लिख दो और अपीयरिंग कर दो। आप अपीयरिंग में फार्म में अपीयरिंग भर दो आप, और आपको कम से कम इंटरव्यू इंटरव्यू से पहले आपकी एम एल I S complete होनी चाहिए या और नेट कंप्लीट होना चाहिए। तो नेट और एम एल I S दोनों कंप्लीट इंटरव्यू से पहले पहले आपको होनी चाहिए। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है दोस्तों। तो कहने का मतलब कौन कौन फार्म भर सकता है तो मैंने बता दिया। जो विद्यार्थी एम एल I S जो है अपीयरिंग वाले हो, जो नेट नहीं क्लियर कर चुके हो, वो भी फार्म भर सकते हैं, ध्यान रखना। तो सीधे से शॉर्ट और स्वीट में यही कहना चाहता हूँ, जो भी विद्यार्थी नेट की तैयारी कर रहे हैं या एम एल I S कर रहे हैं, वो दोनों इसमें फार्म अप्लाई कर सकते हैं और इंटरव्यू से पहले दोनों क्लियर होने चाहिए। इंटरव्यू से पहले जब आप इंटरव्यू देने जाओगे तो आपके पास एमलिप की मार्कशीट होनी चाहिए, आपको ध्यान रखना है। अगर जनरल का है तो पचपन परसेंट के साथ, ओबीसी का है तो और अन्य कैटेगरी पचास परसेंट से, और आपकी नेट, नेट की मार्कशीट आपके साथ होनी चाहिए। एमएलएस और नेट की मार्कशीट इंटरव्यू में आपके साथ होनी चाहिए दोस्तों। ये क्लियर हो गया आपको। अब मुझे लगता है कि इसके बाद आपको किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। और सबसे पहले तो मैं आप सभी लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप लोगों ने मुझे 2022 ग्रेड थर्ड के थर्ड ग्रेड के अंदर इतना प्रेम और स्नेह दिया था, और अब जो है राजस्थान के अंदर एक बम्पर वैकेंसी आ चुकी है। तो इस वैकेंसी में एलिजिबल होने के लिए सबसे पहले आपको यूजीसी नेट और सेट एग्जाम क्लियर होना जरूरी है दोस्तों। बहुत सारे विद्यार्थी ऑल ओवर इंडिया से, क्योंकि यूजीसी नेट का एग्जाम है दिसंबर, लेकिन दिसंबर से पहले करीबन पांच राज्यों में सेट का एग्जाम भी है। तो नेट और सेट का जो सिलेबस हमेशा सेम रहता है, और नेट का जो सिलेबस है वो भी आपके कॉलेज लाइब्रेरियन में भी सेम रहेगा, आप भले आप चेक कर सकते हैं दोस्तों। तो नेट की जो तैयारी है वो आपके कॉलेज के लाइब्रेरियन के साथ भी रहेगी दोस्तों। तो आप सभी लोगों की रिक्वेस्ट और आपके जो है इतना प्रेम की वजह से मैं हम आपको ध्यान रखना यूजीसी नेट का पाँच सितंबर से कोर्स लॉन्च करने जा रहे हैं दोस्तों। पाँच सितंबर को कोर्स जो है आपका लॉन्च करने जा रहे हैं दोस्तों। कब से? पाँच सितंबर से हम यूजीसी नेट सेट का कोर्स लॉन्च करने जा रहे हैं, जिसमें पेपर वन भी होगा, ठीक है ना, और उसके साथ जो है सेकेंड पेपर और पेपर टू भी होगा, ध्यान रखना। उसमें पेपर वन भी होगा और पेपर टू भी होगा, ध्यान रखना आपको। पाँच सितंबर को हम शुरू करने जा रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है कि पूरा जो कोर्स होगा वो हमारा न्यू अपडेटेड कोर्स है, ध्यान रखना। पूरा जो होगा वो हमारा न्यू अपडेटेड कोर्स होगा। आपके सिलेबस में दस यूनिट है, ध्यान रखना। कितने यूनिट्स है? दस यूनिट है। अलग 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 यूनिट का अलग अलग से सिलेबस होगा, ध्यान रखना। हर एक टॉपिक का वीडियो होगा, वीडियो के नीचे दोस्तों पीडीएफ होगा, और पीडीएफ के नीचे क्या होगा? टेस्ट सीरीज होगा। क्या होगा दोस्तों? Test series. मान लीजिए कोई टॉपिक है एएलए, ठीक है ना, एएलए टॉपिक है, तो एएलए का आपका वीडियो मिलेगा, वीडियो के नीचे आपको पीडीएफ मिलेगा, और पीडीएफ के नीचे आपको उसी टॉपिक का क्या मिलेगा दोस्तों? टेस्ट सीरीज मिलेगा, ध्यान रखना, ठीक है दोस्तों। तो इसलिए सबसे पहले पीडीएफ से आपको क्या बनाना है दोस्तों? नोट्स बनाना है, ध्यान रखना। पीडीएफ से नोट्स बनाना है, फिर आपको वीडियो देखना है, वॉच वीडियो, और वीडियो देखने के बाद आपको रिवीजन करके हाथों हाथ क्या देना है? टेस्ट देना है। ये तो हो गया टॉपिक वाइज टेस्ट, लेकिन टॉपिक वाइज टेस्ट के साथ ध्यान रखना हम यूनिट वाइज टेस्ट सीरीज दे रहे हैं।
यूनिट वाइज टेस्ट सीरीज हम आपको उपलब्ध कराएंगे, ध्यान रखना। यूनिट वाइज टेस्ट सीरीज हम आपको उपलब्ध कराएंगे, ध्यान रखना। जैसे 10 यूनिट है तो आपका हर यूनिट, यूनिट 1 है, यूनिट 1 के अंदर आपको 5 मॉडल पेपर होंगे। तो 5 मॉडल पेपर का मतलब क्या हो गया आपके, करीबन एक मॉडल पेपर में 100 सवाल है, तो 5 मॉडल पेपर का मतलब होता है 500 क्वेश्चन। हर एक यूनिट का 500 क्वेश्चन होगा, तो आपके 10 यूनिट है तो 500 इंटू 10, तो करीबन आपके 5000 की टेस्ट सीरीज आपको मिलेगी दोस्तों, ठीक है। और जो भी विद्यार्थी हमसे जुड़ना चाहता है, मैं स्पष्ट रूप से कहना चाहता हूं कि LIBRARY SCIENCE की जो पीडीएफ है वो आपको ना तो डाउनलोड होगी ना प्रिंट आउट निकलेगा, आपको नोट्स बनाना होगा, ध्यान रखना आपको, ठीक है। एक स्पष्ट कहना चाहता हूँ, बहुत सारे विद्यार्थी क्या है कि लिखने में असमर्थ है, वो लिखना नहीं चाहते, वो चाहते हैं कि हम हमें सारी चीज़ें रेडीमेड मिल जाए। सारी चीज़ें रेडीमेड नहीं मिले, मिलेगी दोस्तों, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि अगर जिस तरीके से मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूँ तो आप लोग भी अच्छी तरीके से मेहनत कीजिए, क्योंकि मेहनत आखिरकार जो करेगा वो ही ध्यान रखना सफल होगा, ध्यान रखना। नोट्स बना के पढ़ोगे तो आपको खुद को अच्छी तरीके से रिवीजन कर पाओगे, अच्छी तरीके से एनालिसिस कर पाओगे दोस्तों, ठीक है दोस्तों। जल्द 5 सितंबर को हमारे ऐप के अंदर शुरू हो जाएगा। उससे पहले हम बहुत सारे वीडियोस आपको डालेंगे कि आप ऐप के अंदर जाकर सिलेबस को प्रिंट आउट निकाल कर एक एक टॉपिक को चेक कीजिए आप, ताकि आपको ये सारी चीज़ें पता चल जाएगी, ठीक है ना। मिलते हैं 5 सितंबर को एक लाइव जो है क्लास लेकर आएंगे, जिसमें आपको यूजीसी नेट का जो कोर्स लॉन्च है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे दोस्तों। Thank you very much. इस क्लास को पूरे देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी तरीके की और क्लास देखने के लिए यहाँ पर आप क्लिक करें। जो विद्यार्थी टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं उन टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहां से आप जुड़ सकते हैं। और हमारे OSI फैमिली से जुड़ने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि भविष्य में और अच्छी से अच्छी क्लास आपको मिल सके।